Discover India by road में आपका स्वागत है दोस्तों। आज Day four में हम करेंगे दार्जिलिंग की साइट सीइंग। तो चलिए शुरू करते हैं। अभी सुबह के साढ़े चार बजे है और हम जा रहे हैं अपने पहले पॉइंट टाइगर हिल की ओर। हम कुछ ही देर में टाइगर हिल पहुंच गए और जैसे ही हम वहां पे पहुंचे हमने देखा वहां पे हमारे पहले बहुत सी गाड़ियां आके खड़ी है। यहाँ पे लोकल लोग आपको कॉफ़ी बेचते हुए ज़रूर मिलेंगे, तो आप इस ठंडी में कॉफ़ी का आनंद ले सकते हैं। हम एक ऊंचाई पर स्थित जगह पर जाकर खड़े हो गए। वहाँ पे कुछ स्टॉल्स भी है जहाँ पे आपको गर्म कपड़े और चाय कॉफ़ी वगैरह मिल सकता है। अभी यहाँ पे घुप अंधेरा था, कुछ साफ साफ दिखाई नहीं दे रहा था, लेकिन लोग जिस तरफ मुंह कर कर खड़े थे हम भी उसी तरफ मुंह करके खड़े हो गए। अब आप सोचोगे कि यहाँ के सनराइज़ में ऐसी क्या खास बात है। जब सूरज निकलता है और उसकी पहली किरण Kanchenjunga की चोटी पर पड़ती है तो वह नज़ारा देखने के लिए ही लोग यहाँ पे इकट्ठा होते हैं। अब उजाला तो हो गया था। हमने आसपास देखा तो हमारे जैसे काफ़ी सारे सैलानी वहाँ पे आए थे। अब काफ़ी समय बीत गया था, लेकिन बादलों की वजह से कुछ भी साफ साफ दिखाई नहीं पड़ रहा था। ना ही कहीं सूरज का नामो निशान था और ना ही कहीं दूर दूर तक कोई चोटी दिखाई दे रही थी। हम काफ़ी निराश हो गए थे। हम यहाँ पर करीबन डेढ़ से पौने दो घंटे तक रुके थे। तो वहाँ का मैंने नज़ारा आपके लिए टाइम लैप्स में कैद कर लिया है। उम्मीद है आपको अच्छा लगेगा। अब यहाँ पे रुक के कोई फ़ायदा नहीं था, तो हम चले अपने अगले पॉइंट की ओर, जो कि है Ghoom Monastery. यह मोनेस्ट्री घूम रेलवे स्टेशन के करीब ही है। इस समय यहाँ पे काफ़ी ट्रैफिक हो जाता है। टाइगर हिल से जो भी पर्यटक निकलते हैं वह सारे इसी रूट पर आगे बढ़ते हैं। गाड़ियों की लंबी कतार देखकर हम मोनेस्ट्री से कुछ पहले ही उतर गए और हम चल के आगे बढ़ने लगे। मोनेस्ट्री के बाहर तो एक मार्केट सा लग गया था जहाँ पे काफ़ी लोग अपना सामान बेच रहे थे।
चलिए मैं आपको इस मोनेस्ट्री के बारे में थोड़ी जानकारी दे दूं। इस मोनेस्ट्री को यीगा चोलिंग मोनेस्ट्री या सामतेन चोलिंग मोनेस्ट्री के नाम से भी जाना जाता है। ये यहाँ की सबसे पुरानी मोनेस्ट्रियों में से एक है, जिसकी स्थापना सन अठारह सौ पचास में हुई थी। इस मोनेस्ट्री की स्थापना मशहूर मॉन्क और एस्ट्रोलॉजर लामा शेराब ग्यात्सो ने की थी और इनके अनुयायियों को येलो हैट सेक्ट या गेलुप का भी कहते हैं। मुख्य द्वार से अंदर आते ही राइट साइड में आपको एक बड़ा सा प्रेयर व्हील दिखेगा और लेफ्ट साइड में मोनेस्ट्री द्वारा संचालित एक सोवेनियर स्टॉल भी है। यहाँ से होते हुए जैसे ही आप मोनेस्ट्री के अंदर पहुँचेंगे, सामने आपको एक विशाल पंद्रह फुट ऊंची भगवान बुद्ध की खूबसूरत प्रतिमा नजर आएगी। इन्हें मैत्री बुद्धा या बुद्धा ऑफ फ्यूचर या कमिंग बुद्धा भी कहा जाता है। मोनेस्ट्री की भीतर की दीवारों पर काफ़ी सुंदर चित्रकारी की गई थी, जिसमें भगवान बुद्ध के जीवन प्रसंग दर्शाए गए थे। भगवान बुद्ध के अलावा यहाँ पे और भी कई प्रतिमाएं थी।
इस मोनेस्ट्री में यात्रियों से कोई भी प्रवेश शुल्क नहीं लिया जाता और यहाँ पे आप फोटोग्राफी भी कर सकते हैं। आखिर में प्रेयर व्हील घुमाने के बाद में हमने यहाँ से विदा ली। वहाँ से कुछ ही दूरी पर स्थित है Batasia Loop, या जिसे गोरखा वॉर मेमोरियल भी कहा जाता है। हमने देखा यहाँ पे काफ़ी सारे पर्यटक नाश्ता कर रहे थे और यहाँ पे विभिन्न प्रकार का नाश्ता मिल रहा था, तो हमने वापसी में यहीं पर नाश्ता करने का फैसला किया। Batasia Loop का एंट्री टिकट पंद्रह रुपया है, जो कि दस साल के ऊपर के लोगों के लिए है। Batasia Loop उन्नीस सौ उन्नीस में बनाया गया था। इसके निर्माण के पीछे भी एक वजह है। घूम रेलवे स्टेशन से ट्रेन जब दार्जिलिंग की ओर जाती थी तब उससे एक सौ चालीस फीट के तेज़ झुकाव का सामना करना पड़ता था और जो कि काफ़ी खतरनाक था। तो इस समस्या को सुलझाने के लिए ब्रिटिश इंजीनियरों ने यह उपाय लगाया। इस लूप की वजह से ट्रेन अब गोल घूम के नीचे जाती है और अभी यात्रियों को कोई खतरा नहीं रहता। अभी सुबह के समय यहाँ पर कोई ट्रेन नहीं आती, तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर लोगों ने अपना मार्केट लगा दिया है। यहाँ पे एक काफ़ी खूबसूरत गार्डन भी है और उसके बीचों बीच एक स्मारक बना हुआ है जिसे गोरखा वॉर मेमोरियल कहा जाता है।
यहाँ से आपको दार्जिलिंग का बहुत खूबसूरत नज़ारा देखने मिलेगा और दूर दूर पहाड़ियों में आपको शायद Kanchenjunga भी कहीं देखने मिल जाए। लेकिन आज मौसम साफ नहीं था तो हमें सिर्फ बादल ही दिख रहे थे। वहाँ से गर्मा गर्म नाश्ता करके अब हम निकल पड़े थे अपनी अगली मंजिल की ओर। यहाँ पे आपको सबसे पहले Orange Valley Tea Estate दिखेगी और इसी रास्ते पर आगे बढ़ते रहने पे हम पहुँचेंगे अपनी अगली मंजिल पर, जो कि है Ganga Maya Park और rock garden. Orange Valley Tea Estate अपनी ऑर्गेनिक चाय के लिए बहुत मशहूर है। इन घुमावदार रास्तों से होते हुए हम कुदरत का आनंद उठाते हुए नीचे की ओर जा रहे थे। यहाँ पर इनका एक फैक्ट्री आउटलेट भी है जहाँ से आप इनकी ताज़ा चाय खरीद सकते हैं और यहाँ पे साथ ही एक ट्रेडिशनल कॉस्ट्यूम का आउटलेट भी है जहाँ पे आप टी पिकर्स का कॉस्ट्यूम पहनकर यहाँ पे फ़ोटो भी खिंचवा सकते हैं। लेकिन अभी वह बंद था तो हम यहाँ वापसी में आएंगे। और ये जो दूर से आपको कुछ वाटरफॉल जैसा दिखाई दे रहा है, यही Rock Garden है। हमें इतना नीचे और उतरना है। Rock Garden और Ganga Maya Park पहाड़ की तलहटी में स्थित है, तो उसके लिए आपको काफ़ी नीचे उतरना पड़ेगा।
Ganga Maya Park में गाड़ी से उतरकर हमने देखा तो अभी यहाँ पे कोई आया नहीं था। यहाँ का टिकट काउंटर भी बंद था, लेकिन गेट खुला होने की वजह से हम अंदर जा सके। हम जैसे ही अंदर पहुँचे कि पानी की खलखल आवाज़ हमारे कानों में पड़ने लगी। अंदर हमने देखा कुछ पर्यटक वापस जा रहे थे, ये शायद हमसे भी पहले आ गए होंगे। वैसे तो यहाँ पे देखने के लिए कुछ खास नहीं है, लेकिन कुदरत में आपको जो भी देखने मिल जाए आप उसका आनंद ले सकते हो। यहाँ पे चारों तरफ सिर्फ आपको वाटरफॉल ही वाटरफॉल दिखाई देंगे। अभी हम आगे बढ़े थे कि हमारी नज़र एक लेक पर पड़ी और वहाँ पर हमने देखा तो बोटिंग की सुविधा भी उपलब्ध थी, मगर कोई बोट वहाँ पे पानी में थी नहीं। तो हमने नज़दीक जाकर देखा तो अभी वहाँ पे साफ़ सफाई चल रही थी। रात को जो बारिश हुई थी उसका पानी निकाला जा रहा था। वहाँ की पहली बोट राइड हम ही ने ली। छोटी सी लेक में बोटिंग करने का बहुत मज़ा आ रहा था दोस्तों। उम्मीद है आपको भी हमें देखकर मज़ा आ रहा होगा। वहाँ पे एक छोटा सा झरना था जिसकी वजह से यह लेक बनी थी। बोटिंग में मज़ा तो काफ़ी आ रहा था, लेकिन अभी बहुत कुछ देखना बाकी था।
खूबसूरत नज़ारों का आनंद लेते हुए अब हम वहाँ से निकल पड़े थे अपनी अगली मंजिल की ओर, जो था Rock Garden. Rock Garden के बाहर भी कुछ चाय नाश्ते के स्टॉल है, तो आप यहाँ भी चाय नाश्ता कर सकते हो और फिर यहाँ का एंट्री टिकट लेके आप अंदर जा सकते हैं। Rock Garden एक पहाड़ से गिरते हुए झरने के बीच में बनाया हुआ गार्डन है। यहाँ पे आपको चल चल के ऊपर की तरफ जाना है, जहाँ से झरना शुरू होता है। तो हम भी चल पड़े ऊपर की ओर। जैसे आप आगे बढ़ेंगे सबसे पहले एक सर्कल आएगा, जहाँ पे काफ़ी सारे बेंचेस रखे हुए हैं और आपके पीछे की तरफ एक खूबसूरत वाटरफॉल है। सुबह से हम काफ़ी चल रहे थे और चलते ही जा रहे थे। यहाँ पर भी काफ़ी चलना है। अगर आप चल नहीं सकते हो तो यहाँ पे आने का कोई मतलब नहीं बनता दोस्तों। हम धीरे धीरे चलते चलते ऊपर की ओर बढ़े जा रहे थे। यहाँ पे पानी भी काफ़ी साफ़ सुथरा था, लेकिन साथ में ठंडा भी बहुत था। आखिरकार हम सबसे ऊपर वाले फॉल तक पहुँच ही गए, लेकिन हमने देखा तो रास्ता वहाँ से कहीं और भी जा रहा था। लेकिन अब हमारी और ऊपर जाने की हिम्मत नहीं थी और हमें आगे भी जाना था, तो हम यहीं से कुछ फ़ोटो खींच के नीचे की ओर आ गए। वापसी में हमने देखा कि फैक्ट्री आउटलेट भी खुल चुका था और वहाँ पे ट्रेडिशनल कॉस्ट्यूम वाले भी आ गए थे, तो हमने फटाफट ट्रेडिशनल कॉस्ट्यूम पहनकर वहाँ पे अपनी फ़ोटोग्राफी चालू कर दी।
चाय के बागान में चाय पत्ती तोड़ने का आनंद ही कुछ और है। इसके लिए आपको एक बार यहाँ ज़रूर आना चाहिए। हमने वहाँ से कुछ चाय खरीदी और अब हम वहाँ से निकले अपनी अगली मंजिल की ओर, जो था Darjeeling Zoo, जिसे पद्मजा नायडू जियोलॉजिकल पार्क के नाम से भी जाना जाता है। और यहीं पर ही आगे स्थित है H M I यानी हिमालयन माउंटेनियरिंग इंस्टीट्यूट। यहाँ पे ज़ू और H M I का कंबाइंड एंट्री टिकट मिलेगा, पर हेड पचास रुपया और कैमरे का दस रुपया। टिकट लेकर जैसे ही आप अंदर आते हो, अंदर सामने आपको बड़ा सा एक बर्ड केज दिखाई देगा। वहाँ पे मध्य में एक साइन बोर्ड है जिससे आपको पता चलेगा कि कौन सा प्राणी किस ओर है। बर्ड केज में हमने देखा काफ़ी सारे वैरायटी के वहाँ पे बर्ड्स रखे हुए थे। पक्षियों को देखते हुए हम आगे की ओर बढ़ रहे थे। यहाँ पे एक रेप्टाइल पार्क भी है। हम यहाँ खास तो रेड पांडा को देखने के लिए आए थे, जो यहाँ का राष्ट्रीय प्राणी भी माना जाता है। लेकिन यहाँ पे ठंडी होने की वजह से सब पेड़ में छुपे हुए थे, कोई भी प्राणी या पक्षी साफ साफ दिखाई नहीं दे रहा था। लेकिन फिर भी जूम कैमरे की वजह से हमें आखिरकार रेड पांडा की एक झलक देखने मिल ही गई।
वहाँ से कुछ दूरी पर हमने देखा तो एक भालू भी आराम से सोया हुआ था। शायद इसने अभी अभी खाना खाया था। हमने देखा सभी प्राणी कुछ ना कुछ खा रहे थे, मानो जैसे सबका लंच टाइम चल रहा हो। वहाँ पे ठंड बहुत थी और घना कोहरा भी था, कुछ साफ साफ दिखाई नहीं दे रहा था। वहाँ पे काफ़ी सारे जंगली जानवर भी हैं, जैसे स्नो लेपर्ड, चीता, पूमा वगैरह वगैरह। कि तभी हमारी नज़र पड़ी नीचे की ओर, जहाँ पे हमने देखा कि सूरज की किरणों की वजह से कुछ रेनबो जैसा बना हुआ था। यहाँ पे मकाऊ पक्षियों के लिए एक अलग से पिंजरा बनाया गया था, जिसमें रंग बिरंगी मकाऊ पक्षी रखे गए थे। और वहीं हमारी नज़र पड़ी यहाँ के मेन अट्रैक्शन पर, जो था रॉयल बंगाल टाइगर। लेकिन ये कुछ भूखा लग रहा था, शायद इसे खाना अभी तक मिला नहीं था। ये कब से यहाँ से वहाँ, वहाँ से यहाँ घूम रहा था। इतना शानदार जीव हमसे सिर्फ कुछ ही फुट की दूरी पर था। हम सब काफ़ी रोमांचित हो गए थे। सारे पर्यटक उसके आसपास फ़ोटो खिंचवाने में मग्न हो गए थे। कि तभी हमारी नज़र बाजू के पिंजरे पर पड़ी। वहाँ पर भी एक टाइगर था, लेकिन यह बहुत शांति से बैठा हुआ था। लग रहा था कि जैसे इसने अपना खाना खा लिया है। वहाँ से निकलकर अब हम आगे बढ़ रहे थे H M I की ओर, यानी हिमालयन माउंटेनियरिंग इंस्टीट्यूट। यह इंस्टीट्यूट पर्वतारोहियों में काफ़ी मशहूर है। यहाँ पे विभिन्न प्रकार के पर्वतारोहण के कोर्स किए जाते हैं। यहाँ पे मशहूर पर्वतारोही तेनजिंग नोर्गे की भी समाधि बनी हुई है। यहाँ पे एक एग्जीबिशन हॉल भी है, जहाँ पे तेनजिंग नोर्गे और पर्वतारोहण की काफ़ी सारी चीज़ों को दर्शाया गया है। वहीं से कुछ दूरी पर Tenzing Rock स्थित है, जहाँ पर बिगिनर्स के लिए एक छोटा सा ट्रैक बनाया गया है, जिस पर आप चढ़कर पर्वतारोहण का आनंद ले सकते हो। यकीन मानिए दोस्तों, ये लगता आसान है पर है नहीं।
लेकिन आपको ये ज़रूर करना चाहिए, इसमें आपको काफ़ी मज़ा आएगा। ऊंचाई पर पहुंचकर जो आनंद मिलता है वो कुछ अलग ही है। यदि आपको ट्रैकिंग नहीं भी आती तो घबराने की कोई बात नहीं, क्योंकि यह सब एक्सपर्ट्स की निगरानी में होता है और यहाँ पे आपकी सेफ्टी का भी पूरा ध्यान रखा जाता है। जितना मज़ा ऊपर चढ़ने में आता है उतना ही मज़ा नीचे उतरने में भी आता है, तो आपको ये ज़रूर करना चाहिए। यहाँ करीबन आपसे पचास रुपये लिए जाएंगे, लेकिन ये आपको मिस नहीं करना है। अब अगली मंजिल थी दार्जिलिंग रोपवे, जिसे रंगीत वैली रोपवे भी कहा जाता है। एक केबल कार में करीबन चार से छः लोग बैठ सकते हैं और जिसका किराया बड़ों के लिए एक सौ पचहत्तर रुपये और बच्चों के लिए अस्सी रुपये का होता है। यह रोपवे करीबन ढाई किलोमीटर लंबा है और टू एंड फ्रो मिलाकर पाँच किलोमीटर होते हैं, जिसे पूरा करने में करीबन पैंतालीस मिनट लग सकते हैं। पीक सीज़न के दौरान यहाँ पे काफ़ी लंबी लाइन होती है। शुरुआत में शायद आपको थोड़ा डर लग सकता है, लेकिन जैसे ही आप आगे बढ़ोगे और बाहर का खूबसूरत नज़ारा देखोगे तो आपका सारा डर निकल जाएगा। लेकिन हमारे समय हमने देखा काफ़ी घना कोहरा था, दूर दूर तक कुछ दिखाई नहीं दे रहा था, सिर्फ नज़दीक का ही दिखाई दे रहा था। ऐसे लग रहा था मानो हम बादलों में उड़ रहे हैं।
चाय के बागानों से होते हुए हम नीचे की ओर बढ़े जा रहे थे। सब कुछ काफ़ी खूबसूरत लग रहा था। बस अब हम लगभग नीचे पहुंचने ही वाले थे और तभी हमने देखा यहाँ का नीचे का बेस स्टेशन हमारे सामने है। और ये हम पहुँच गए नीचे की ओर। जहाँ आप उतरोगे इस जगह को तुकवार कहा जाता है और यहाँ पे हरे भरे चाय के बागान भी है, तो आप यहाँ पर भी आप चाय के बागानों का आनंद ले सकते हैं। वहाँ पर हमने देखा कि एक काफ़ी पुरानी केबल कार रखी हुई थी, शायद यह बहुत शुरुआत की केबल कार थी। और वहाँ पर एक वजन करने का कांटा भी रखा हुआ था, शायद उस समय लोगों को वजन के हिसाब से ही बिठाया जाता होगा। वहाँ पे नज़दीक में एक छोटा सा गार्डन जैसा भी बना हुआ है, लेकिन वहाँ कुछ खास देखने जैसा है नहीं, तो हम फिर से रिटर्न जाने के लिए लाइन में खड़े हो गए। वापसी में हमने देखा कि मौसम थोड़ा सा साफ़ हो गया है और दूर दूर के पहाड़ भी थोड़े से दिखाई पड़ रहे हैं।
और वापस हम लगभग पहुंच गए थे दार्जिलिंग। बस अभी अंधेरा होने को ही था और अभी हमारा एक पॉइंट और बचा था, Japanese Temple और Peace Pagoda. हम फटाफट वहाँ से निकलकर Japanese Temple पहुँच गए। हम जैसे ही Japanese Temple पहुँचे, वहाँ हमारे कानों में कुछ आवाज़ पड़ने लगी। ऐसे लग रहा था शायद वहाँ पे प्रेयर चल रही है। प्रेयर हॉल ऊपर की तरफ है, जिसके लिए आपको सीढ़ियों से चढ़कर ऊपर जाना पड़ेगा। आप भी इस प्रेयर में शामिल हो सकते हो। आप वहाँ पर शांति से बैठकर जो सामने लिखा है उसको दोहराना है और आपको हाथ में एक छोटा सा ड्रम जैसा बजाने दिया जाएगा, उसको उनके साथ में बजाना है। यहाँ पे हमें काफ़ी अच्छा लगा।
三十二化身，
Japanese Temple के बगल में ही Peace Pagoda है।
千眼，光復眾魔棍，
Peace Pagoda के लिए भी आपको थोड़ी सीढ़ियाँ चढ़नी पड़ेगी।
救苦救難，靈感觀世音，念作用慈雲，隨處現金身，央子水灑翻
Peace Pagoda में आप भगवान बुद्ध के अलग अलग स्वरूपों का दर्शन कर सकते हो,
照念觀世音，
जिनमें जन्म, ध्यान, धम्म प्रचार और निर्वाण, यह चार स्वरूप दिखाए गए हैं।
念從心上，念佛在心田，榮利百難，一切災殃，苦厄化為塵。
यहाँ पे आपको सचमुच बहुत शांति की अनुभूति होगी। वैसे तो आज दार्जिलिंग में हमारा आखिरी दिन था और हमें कुछ शॉपिंग भी करनी थी, तो हम आ गए चौरस्ता। सबसे पहले हम यहाँ की मशहूर दुकान हबीब मलिक एंड सन्स में पहुँचे।
हमने देखा वहाँ पे काफ़ी सारे वैरायटी के गिफ्ट आर्टिकल्स और शो पीस रखे हुए थे। वहाँ से थोड़ी बहुत शॉपिंग करके अब हम बाहर आए थे और हम सबको काफ़ी भूख लग रही थी। तो लेकिन आज हमने यहाँ पे स्ट्रीट फूड खाने का प्लान किया था। यहाँ पे चाइनीज़ और मोमोज़ काफ़ी फेमस है। यहाँ पर पर्यटकों की काफ़ी भीड़ होती है, तो यहाँ पर भी आपको कुछ देर इंतज़ार करना पड़ेगा। खाना खा के अब हम वहाँ से निकले ही थे कि हमने फिर देखा जहाँ पे कल हमने वो म्यूज़िक ग्रुप देखा था, आज वहाँ पे कुछ और लोग परफॉर्मेंस कर रहे थे। तो हम आज भी वहाँ पे देखने के लिए कुछ देर रुक गए। अब कल हम यहाँ से निकलने वाले हैं, लेकिन कल का सफ़र भी बहुत मज़ेदार है दोस्तों, क्योंकि कल हम जा रहे हैं टॉय ट्रेन से दार्जिलिंग से होकर न्यू जलपाईगुड़ी तक। यहाँ पे हमारी सुबह साढ़े दस बजे की ट्रेन है, तो कल का दिन देखना मत भूलिएगा। ठीक है दोस्तों, तो कल मिलते हैं डे फाइव में। Thank you.
Anymore. The cold black clouds are coming down. Feels like I'm knocking on heaven's door.